नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट अस्सलाम अलेकम नई सुभा के इंडिपेंडन लिविंग प्रोग्राम के ओडियो लेर्निंग टिटोरियल्स में खुशाम दी मैं हूँ सनन अजीर आज हम बनाना जिखेंगे जर्दा इसके लिए जो अच्छा हमें दरकार हैं वो ये हैं चावल एक किलो जर्दिक अरंग एक टी स्पोन चीनी दो से धाई कप घी डेड़ कप छोटी इलाइची चार से पांच अदद या लॉंग चार से पांच अदद खोया, तीन कप, छोटी गलाब जामन, एक पाउ, छोटी चमचम, एक पाउ, अशर्फियां, एक पाउ, बदाम पिस्ता, एक कप तरकीब सबसे पहले चावलो को अच्छी तरह धो कर भिगो लें अगर चावल सेला हो तो कम अज़ कम दो घंटे, और अगर चावल बासमती ओ तो जादा से जादा आधा घंटा इसके बाद एक खुले मूखी 2-3 किलो की पतीली लें, और इसमें आजे से जादा पानी भरके इसे चूले के उपर रख दें इसके बाद चूलहा जला दें जब पानी में उबाल आ जाए तो भीगे हुए चावलों का पानी अलग कर लें और उबलते हुए पानी में चावल डाल दें और चम्चे की मदद से इसे हिलाएं साथ ही जर्दे का रंग भी शामिल कर दें इस दोरान चावलों में वक्फे वक्फे से चम्चा चलाते रहें और चावल को चेक करते रहें चावलों को चेक करने का तरीका ये है कि आप थोड़े से चावल चम्चे की मदद से बाहर निकालें और इसे एक प्लेट में डालें फिर एक चावल का दाना उंगली और अंगोटे के दर्मियान मसल कर देखें कि इसमें कितनी कसर रह गई है। ये अमल दो से तीन बार करें। जब आपको ये महसूस होके चावल में एक दाना बाकी रह गया है तो समझें कि एक कनी बाकी रह गई है। अब आप चावलों का प्रेनर में डाल दें ताके इनका पानी अलग हो जाए अब इसी पतीली में घी डालें और इलाइची या लॉंग शामिल करें और अच्छे से घी को कड़कड़ाएं अब इसमें चावल शामिल करें और चीनी एड करें फिर इसे चंचे की मदद से अच्छी तरह मिक्स करें अ और फिर चूला बंद कर दें अब सबसे पहले इसमें खोई की तैह बिछा दें उसके बाद बदाम पिस्ते अशर्फियां गुलाब जामन और चमचम भी इसके उपर सजा दें इसके बाद ठकने को अच्छे से बंद करके रख दें पांच मिनट के बाद सर्फ करें मज़ेदा हमार जर्दा तयार है आज के लिए इतना ही मिलेंगे नई रासुदी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानित से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए